नमस्कार दोस्तों, सभी दवाइयों का बाप है ये तेल। ये हृदय रोग, घुटनों का दर्द, वजन को घटाने और आँखों की रोशनी को बढ़ाने में रामबाण है। दोस्तों, वे लोग जो वेजिटेरियन हैं और मछली नहीं खा सकते, उनके लिए मछली का तेल यानी fish oil की गोलियाँ एक वरदान के समान है। मछलियाँ अनेक जाति प्रजातियों की पाई जाती हैं, किंतु जिन जातियों से मछली तेल प्राप्त किया जाता है उनमें मेकरल, ट्राउट, हेलीबट, टूना आदि प्रमुख हैं। मछली तेल से प्राप्त स्वास्थ्य लाभ बहुत अधिक है और ये हमारे शरीर की बहुत सारी बीमारियों को जड़ से खत्म करने का काम करता है और हमें स्वस्थ बनाने का काम करता है। दोस्तों, मछली के तेल में छुपा है सेहत का राज। तो आइए दोस्तों जानते हैं मछली के तेल को खाने के चमत्कारिक फायदों के बारे में। डिप्रेशन को भगाए। रिसर्च के अनुसार मछली के तेल में ओमेगा थ्री पाया जाता है। इस कारण से यह व्यक्ति में अवसाद, उदासी, चिंता, व्याकुलता, मानसिक थकान, तनाव आदि मानसिक रोगों को दूर करता है और व्यक्ति में सक्रियता का संचार करता है। हृदय रोग। मछली तेल में उपलब्ध ओमेगा थ्री हृदय को स्वस्थ बनाए रखता है, हृदय को सभी तरह की बीमारियों से बचा कर रखता है। यह रक्त में हानिकारक कोलेस्ट्रॉल एलडीएल को कम करता है और लाभकर कोलेस्ट्रॉल एचडीएल को बढ़ाता है। इस प्रकार मछली तेल के नियमित उपयोग से हृदयघात होने की संभावना ना के बराबर होती है। शरीर की सूजन को कम करे। शरीर में सूजन भले ही थायराइड की वजह से हो या फिर सिरोसिस की वजह से, मछली का तेल उसको कम करने में बहुत अधिक सहायक है। रोज दिन में तीन ग्राम मछली का तेल लेने से सूजन कम हो जाती है। घुटने का दर्द। जिन लोगों को घुटने के दर्द की समस्या है यानी कि अर्थराइटिस आदि प्रॉब्लम है, उसमें यह मछली का तेल बहुत अधिक फायदेमंद है। लेकिन मछली का तेल बिल्कुल प्योर होना चाहिए, सिंथेटिक रहित होना चाहिए। इससे आपके घुटनों का दर्द, कंधे कमर का दर्द और गठिया का दर्द और जोड़ों का दर्द छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा। त्वचा को सुंदर बनाए। त्वचा की झुर्रियां तथा रूखापन मछली के तेल के सेवन से दूर होता है, जिससे व्यक्ति का सौंदर्य और आकर्षण बढ़ता है। इसमें डीएचए और ईपीए एसिड पाए जाते हैं जो कि जरूरी फैटी एसिड होते हैं और ये सीधे त्वचा के सौंदर्य से जुड़े होते हैं। यह त्वचा के अनेक रोगों जैसे दाद, खाज, खुजली आदि के उपचार में भी बहुत अधिक उपयोगी है, जिसके लिए इनकी मालिश की जाती है। गर्भावस्था। गर्भावस्था में स्त्री द्वारा मछली तेल के सेवन से गर्भस्थ शिशु के मस्तिष्क और आंखों के विकास में सुधार होता है, जो इसमें उपस्थित डीएचए की उपस्थिति के कारण होता है। इससे गर्भस्थ शिशु के शारीरिक विकास में सहायता मिलती है। वजन को घटाए। अगर आप मछली के तेल के साथ साथ रोजाना व्यायाम भी करेंगे और अपने आहार में बदलाव लाएंगे तो आपका वजन जरूर कम हो जाएगा। Fish oil शरीर में जमा हुई चर्बी को गलाकर कम कर देता है। आंखों की रोशनी बढ़ाए। Fish oil के सेवन से आंखों की मांसपेशियां मजबूत होती हैं और आंखों की रोशनी भी तेज होती है। इसके अलावा यह मानसिक ध्यान लगाने में भी मदद करता है। अगर आप किसी काम में ध्यान नहीं लगा पाते तो मछली के तेल का सेवन करना आपके लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। तो दोस्तों, आप भी मछली के तेल का सेवन करके इससे होने वाले फायदों को उठा सकते हैं और अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बनाए रख सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।